नमस्कार दोस्तों, Satpuriya Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे UP Police Constable का जो मैथ्स का सिलेबस है उसके बारे में। चलो दोस्तों आज हम बात करते हैं पहले स्टार्टिंग में फर्स्ट टॉपिक जो होता है परसेंटेज। दोस्तों परसेंटेज से हमारे तीन क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलते हैं यूपी पुलिस के एग्ज़ाम में। तीन क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन होता है हमारा पास फेल वाला, पास फेल बेस्ड क्वेश्चन होता है। सेकंड क्वेश्चन हमारा जो होता है इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन होता है दोस्तों, election based question. Third question जो हमारा देखने को मिलेगा ज़्यादातर वो होता है चीनी के मूल्य पर आधारित प्रश्न, sugar based question, sugar based question. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट पे बात करते हैं प्रॉफिट लॉस, लाभ हानि। लाभ हानि में हमेशा एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा दोस्तों बेईमान दुकानदार के बारे में, डिसऑनेस्ट शॉपकीपर, बेईमान दुकानदार। एक क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिलेगा बट्टा, एक क्वेश्चन हमेशा बट्टा, ये ये एकदम से फिक्स रहता है, एक क्वेश्चन डिस्काउंट से बट्टे से। एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा एसपी और सीपी बराबर है, जब एसपी और सीपी बराबर होता है, ठीक है, एसपी बराबर होता है या सीपी बराबर होता है। एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा क्रय मूल्य बराबर है दो वस्तुओं का या दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य बराबर है। तो टोटल अगर हम बात करें तो तीन क्वेश्चन हमारे प्रॉफिट लॉस से हमेशा मिलते हैं दोस्तों। अब अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट रेशो एंड प्रोपोर्शनल। दोस्तों रेशो एंड प्रोपोर्शनल से हम हमें तीन क्वेश्चन हमेशा मिलते हैं देखने को, अनुपात समानुपात, अनुपात और ये समानुपात। ठीक है, यहाँ से एक क्वेश्चन हमें मिलेगा coin based question, coin based, ठीक है, कॉइन बेस्ड सिक्कों पर आधारित प्रश्न। एक क्वेश्चन सिक्कों पर आधारित प्रश्न मिलेगा। एक क्वेश्चन मिलेगा आय पर आधारित, आय पर आधारित इनकम बेस्ड क्वेश्चन, आय पर आधारित, और एक क्वेश्चन सिंपल प्रोपोर्शनल से मिलेगा। ठीक है दोस्तों, टोटल अनुपात और समानुपात तीन नंबर का हमारे पास यूपी पुलिस के एग्जाम में आता है। ठीक है दोस्तों, अब हम एलिगेशन की बात करते हैं दोस्तों। एलिगेशन और मिक्सचर, ये हमारा दो क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। एक क्वेश्चन एलिगेशन से आता है, गाय और मुर्गी वाला, वो आपने देखा होगा बहुत से एग्जाम में। ठीक है, वो क्वेश्चन एक एलिगेशन से मिलेगा और एक मिलेगा मिक्सचर से, मिश्रण से, मिश्रण से कि भाई एक बाल्टी में कितना दूध था, पानी मिला है, एक क्वेश्चन वहाँ से मिलेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं time and work. Time and work से दो क्वेश्चन हमें मिलेंगे। एक टाइम एंड वर्क से मिलेगा एफिशिएंसी बेस्ड क्वेश्चन, कार्य क्षमता पर आधारित, और एक क्वेश्चन मिलेगा कॉन्ट्रैक्टर, ठेकेदारी पर आधारित प्रश्न, ठेकेदारी पर आधारित प्रश्न। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट की बात करें टाइम एंड डिस्टेंस, समय और दूरी। समय और दूरी, एक तो दूरी वाला क्वेश्चन सिंपल सा मिलेगा, दूसरा क्वेश्चन हमें मिलेगा डिस्टेंस, ट्रेन वाला क्वेश्चन दोस्तों, ट्रेन वाला, ये ट्रेन वाला फिक्स रहता है हमेशा। टाइम एंड डिस्टेंस की बात करें तो टाइम एंड डिस्टेंस समय दूरी दो नंबर का आता है, दो नंबर का दोस्तों। नेक्स्ट की बात करें एस और एस आई और सी आई, एक क्वेश्चन हमें एस आई में से मिलेगा और एक क्वेश्चन हमेशा सी आई में से मिलेगा, दो क्वेश्चन यहाँ से मिलते हैं। अगर हम बात करें सी आई की, सी आई में एस आई और सी आई साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर वाला क्वेश्चन ज़्यादातर देखने को हमें मिलता है दोस्तों। अब नेक्स्ट पे बात करते हैं एलसीएम और एचसीएफ की। एलसीएम में एक क्वेश्चन हमेशा आता है स्कूल बेल, अलार्म बेल, ये वाला क्वेश्चन हमेशा फिक्स रहता है और एचसीएफ में एक सिंपल क्वेश्चन नंबर वाला मिल जाता है। तो दो क्वेश्चन हमें एलसीएम और एचसीएफ लेस है और मैस है, लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक पर से मिलने वाला है। पार्टनरशिप की बात करें, पार्टनरशिप साझेदारी से हमें एक क्वेश्चन मिलेगा, साझेदारी। एवरेज से हमें एक क्वेश्चन मिलेगा, कैसा भी हो सकता है। बोट एंड स्ट्रीम, नाव धारा से हमें एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इनमें से कभी-कभी बोट स्ट्रीम और पाइप सिस्टम में से कभी-कभी क्वेश्चन आ भी जाता है, कभी-कभी नहीं भी आता। ये पाइप टंकी है, यहाँ से एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मेंसुरेशन की बात करें, मेंसुरेशन में हमें दो क्वेश्चन मिलेंगे, सिंपल क्वेश्चन मिलेंगे, क्या तो आयत वाला होगा या फिर वर्ग वाला होगा। सिंपल क्वेश्चन, टेबल ग्राफ या बार ग्राफ, ठीक है। ये चार से पाँच क्वेश्चन हमें मिलेंगे, चार से पाँच क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। अगर हम नंबर सिस्टम की बात करें, नंबर सिस्टम की दोस्तों, नंबर सिस्टम टोटल तीन से चार नंबर का आता है, तीन से चार नंबर का। एक क्वेश्चन हमेशा फ्रैक्शन का मिलेगा कि सबसे बड़ी आरोही क्रम में और अवरोही क्रम में लिखने को बोलेगा या सबसे बड़ी भिन्न बोल देगा। एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन हमेशा मिलेगा और स्क्वायर रूट या क्यूब रूट से यहाँ से क्वेश्चन एक मिल सकता है। दोस्तों ये मैथ्स का सिलेबस है टोटल UP Police 2023 के लिए। 2019 में, 2019 में जो मैथ के क्वेश्चन आए थे वो 38 क्वेश्चन थे दोस्तों, डेढ़ सौ में से, यानी 150 में से 38 क्वेश्चन थे। तो इस बार जो वैल्यू हो सकती है वो 38 या 38 से कम भी हो सकती है। ठीक है दोस्तों, आपको मेरी जानकारी कैसी लगी आप कमेंट करके बताएं। ओके, thank you दोस्तों।